तरीके के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत आसानी से आप इस तरीके के प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। है क्या ये पर्टिकुलर केस? जब हम इस पे चर्चा करते हैं तो data from S one nuclease mapping के ऊपर बात की जा रही है, ठीक है। तो जरा समझते हैं कि व्हाट एग्जैक्टली द थिंग्स। इसके लिए एस वन एंडोन्यूक्लियस मैपिंग जरा समझिए। आपके पास किसी चीज को मैप करना है तो उसके लिए आप एमआरएनए है और एक लेबल्ड प्रोब होगा। प्रोब क्या होते हैं? जिनके पास एक कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस है, उन कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस से जो है आप हाइब्रिडाइज कराओगे। किसको हाइब्रिडाइज कराओगे? जहां पे भी जुड़ना है, जिस भी चीज को आइडेंटिफाई करना है। तो ये लेबल्ड प्रोब के पास कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंसेस है, ये जाके आरएनए से हाइब्रिडाइज हो जाएगा। अब आर जो प्रोब जहां पे हाइब्रिडाइज हो रहा है, ये इस तरीके से देखिए हाइब्रिडाइज हो गया। अब एस वन एंडोन्यूक्लियस डाइजेस्ट क्या करेगा कि ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड पोर्शन है, ये तो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए को हाइब्रिडाइज करता है, है ना, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए को, एंड ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए को भी हाइब्रिडाइज कर सकता है या हाइब्रिडाइज मतलब डाइजेस्ट कर सकता है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को या आरएनए को डाइजेस्ट करता है, साथ में जो है ये डबल स्ट्रैंडेड को कर सकता है विथ निक, अगर उसमें निक क्रिएटेड हो तो। यही हम पढ़े हैं एस वन एंडोन्यूक्लियेजेस के बारे में। तो ये एक एंडोन्यूक्लियेज है जो बीच से कट करता है, मतलब देखिए जहां पे सिंगल स्ट्रैंडेड इसको दिखेगा ये यहां से कट करके इसको हटा देगा, और यहां से सिंगल स्ट्रैंडेड दिखेगा तो यहां से कट करके हटा देगा। उतना ही पेयर इसको मिलेगा जितना कि आपको उत-, उतना ही साइज इसको मिलेगा जितना कि ये प्रोब और आरएनए पेयर कर रहे हैं, क्योंकि वही आपको बचा रहेगा। तो यही चीज आपको समझने की बात है कि यहाँ पे जो साइज है जो आपको मिलता है, ठीक है ना, वो आपको अलग-अलग तरीके के मिलेंगे। या डाइजेस्टेड, देखिए डाइजेस्टेड प्रोब जो है वो इस साइज में आ रहा है और जो फुल लेंथ प्रोब है वो हाइयर है। तो ये कैसे पता चल रहा है, किस तरीके से चल रहा है? एंड जो है सम, इस चीज को समझिए। मैं अगर एमआरएनए के साइज को मान लेता हूं कि वो जो है वो 500 बेस पेयर का या 1000 बेस पेयर का है, कुछ भी एज्यूम कर लेते हैं 1000 बेस पेयर का है, ठीक है ना। अब अगर आप 1000 बेस पेयर का एज्यूम करते तो ये जो है वो 5 प्राइम स्टार्ट साइट है। इस स्टार्ट साइट से जो प्लस वन होगा इससे जितना बेस पेयर जो है आपका 5 प्राइम एंड प्रोब का बाइंड करेगा वहीं पे जाके कटिंग होगी। ये बात आपको समझ में आ रही है कि एस वन एंडोन्यूक्लियस मैपिंग में जो ट्रांसक्रिप्ट का साइज कैसे डिसाइड हो रहा है, ये डिसाइड हो रहा है कि आखिर प्रोब जो है इस, इस प्लस वन साइड से कितनी दूर जाके जो है प्रोब का 5 प्राइम एंड पेयर कर रहा है, तभी तो वहीं पे कटिंग हो रही है और इतना ही फ्रेगमेंट का साइज जो है वो आपको मिल रहा है।
जैसे एमआरएनए जो है आपके पास फाइव प्राइम स्टार्ट साइट यहाँ पे है और यहाँ से दूर यहाँ तक जो है प्रोब पेयर कर लिया, प्रोब का फाइव प्राइम इधर और एमआरएनए का फाइव प्राइम इधर। तो आफ्टर डाइजेशन ये डाइजेस्ट होगा, ये डाइजेस्ट होगा, तो आपको साइज जो मिल रहा है ये साइज डिपेंड करता है कि जो प्रोब का फाइव प्राइम एंड है वो कितने दूर आपके एमआरएनए पे कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग कर रहा है। ये कितने लोगों को समझ में आ रहा है? यही चीज होगी है ना, कि कितने दूर तक जो है वो पेयर कर रहा है। और यही चीज आपको समझना है एस वन एंडोन्यूक्लियस मैपिंग में कि जो साइज मिलता है वो साइज टोटल आरएनए का नहीं मिलता, वो साइज इसका मिलता है कि स्टार्ट साइट से कितने दूर तक जो है वो प्रोब बाइंड कर रहा है। ये जो स्टार्ट साइट है, इस स्टार्ट साइट से कितने दूर तक प्रोब बाइंड कर रहा है। तो आपको जो फ्रेगमेंट या जो साइज मिलता है ये बताता है कि binding of probe, binding of probe from start site, start site से जो है वो कहां कितना बाइंड कर रहा है, ठीक है, ये बताता है उसका साइज। जैसे अब इस क्वेश्चन में वही चीज समझना है आपको। इन दिस प्रॉब्लम जब प्रोब का जो साइज दिया गया है वो दिया गया है 750 बेस पेयर, यह मार्कर है 750 बेस पेयर दिया है। S one endonuclease mapping use की जा रही है जो कि 5 एंड लेबल्ड प्रोब यूज किया जा रहा है। इन्होंने बोला भी है कि जो एक प्रोब है वो 5 प्राइम एंड लेबल्ड है, मतलब 5 प्राइम एंड की तरफ जो है वो जा, जो कि मैंने डायग्राम दिखाया अभी। अब लीवर है और किडनी है, लीवर के केस में जो है वो 500 बेस पेयर आपको मिल रहा है। तो क्या ये five, 500 base pair actual mRNA का लेंथ है या फ्रेगमेंटेड आरएनए का लेंथ है? ये एक्चुअल एमआरएनए का लेंथ नहीं है, ये फ्रेगमेंटेड है, है ना। तो फ्रेगमेंटेड है यानी कि ए ऑप्शन जो कह रहा है कि the liver RNA is 500 base pair in length, ये गड़बड़ है क्योंकि लीवर आरएनए नहीं है पूरा का पूरा, ये तो फ्रेगमेंटेड है, ठीक है। और इसके बाद इस वजह से जहां जहां पे भी ए ऑप्शन है एलिमिनेट कर लीजिए, पहला और दूसरा ऑप्शन एलिमिनेटेड। अब बचे आपके पास थर्ड और फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि ए तो कतई नहीं हो सकता था। थर्ड और फोर्थ ऑप्शन के लिए आगे बढ़ते हैं। बी दोनों में ही प्रेजेंट है, मतलब बी पढ़ने की जरूरत भी नहीं थी। मैं पहले सी पढ़ता हूं, बी में पढ़ूंगा लेकिन पहले सी पढ़ता हूं कि the kidney makes two MFG transcript and the 3 prime end of one of these is shorter than other. देखो ये तो समझ में आ रहा है कि इसके पास दो ट्रांसक्रिप्ट बन रहे हैं, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दो अब मिल रहे हैं, दो फ्रेगमेंट मिल रहे हैं, इसका मतलब दो ट्रांसक्रिप्ट, ट्रांसक्रिप्ट बन रहे हैं, यहां तक ठीक है। लेकिन ये 3 प्राइम एंड जो है एक का शॉर्टर है दूसरे से, ये गड़बड़ है क्योंकि प्रोब तो 5 प्राइम एंड का था, बिल्कुल सही जवाब। प्रोब जो है वो फाइव प्राइम एंड का था, तो थ्री प्राइम एंड कैसे शॉर्टर हो गया भाई? अगर यहाँ पे फाइव प्राइम एंड बोलता तो हम मान सकते थे कि हाँ हो सकता है। एंड दैट्स वाई ये स्टेटमेंट जो है ये भी गड़बड़ है। तो आपका आंसर सिर्फ फोर्थ बचेगा, बी ओनली बचेगा। बी स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि the start site of liver M F G one transcript is 500 base pair downstream of the 5 prime end of the probe. समझिए, अब ये जो आपका एमआरएनए था इसमें जो है प्रोब कुछ इस तरीके से बाइंड किया होगा ना, 500 बेस पेयर यहाँ पे बाइंड किए होंगे, तभी तो ये डाइजेस्ट किया होगा। यानी कि जो स्टार्ट साइट है वो लगभग प्रोब के जो 5 प्राइम एंड है, प्रोब का जो 5 प्राइम एंड है उससे 500 बेस पेयर डाउनस्ट्रीम यहाँ पे है। प्रोब के कंपैरेटिव में जब हम जा रहे हैं तो 5 to 3 is like a downstream, तो प्रोब के कंपैरिजन में 5 प्राइम से five, 500 बेस पेयर डाउनस्ट्रीम यहाँ पे स्टार्ट साइट है। या, या स्टार्ट साइट से बोल सकते हैं कि वहां से 500 बेस पेयर दूर जो है यहाँ पे आपका प्रोब का 5 प्राइम एंड है, एक ही बात है। तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है, जो मैं आपको यही बता रहा था। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को जो है वो समझना था। होप कि आपको ये जो है क्वेश्चन का सोल्यूशन समझ में आ गया होगा, ठीक है। I am Virendra Singh, I teach CSIR.